Hello guys, welcome back to my channel political science classes, myself Sonam Chauhan. So guys, आज हम यहाँ पे बात करेंगे कि इस बार का जो एग्ज़ाम होने वाले हैं उसका पेपर पैटर्न कैसा होगा, कितने मैक्सिमम मार्क्स आपको दिए जाएंगे और हर एक जो क्वेश्चन होगा वो कितने नंबर का होगा, लॉन्ग क्वेश्चन कितने आएंगे, very short very short question कितने आएंगे और जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो कितने आएंगे। तो यहाँ पे इस नोटिस के ज़रिए हम आपको एक्सप्लेन कर देना चाहते हैं कि भले ही ये जो नोटिस है वो C C S U Meerut university से रिलेटेड है, बट हाँ बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में जैसे ट्रेडिशनल कोर्स में कन्वर्ट हो गई है B A B com B S C, अब जो सेमेस्टर में कन्वर्ट हो गई है, उनके लिए भी ये नोटिस काफ़ी वैल्यूबल है because of उनके भी सेमेस्टर एग्ज़ाम होंगे, पहले इंटरनल होंगे, तो जो इंटरनल जो सेमेस्टर एग्ज़ाम का पैटर्न है वो सबका सेम ही होने वाला है, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं कि जितने भी बच्चे C C S U Meerut या बरेली यूनिवर्सिटी या आगरा यूनिवर्सिटी या और भी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनका ये जो सिलेबस है वो मैच होता है, तो बहुत ज़्यादा वैल्यूबल इन्फॉर्मेशन आपके लिए यहाँ पे होने वाली है। और यहाँ पे इन्होंने बताया है कि जो भी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 है उसके अनुसार ही होने वाली परीक्षाओं का इसमें विवरण है। तो कोई भी कॉलेज, कोई भी यूनिवर्सिटीज़ पिछले पुराने पाठ्यक्रम के आधार पर ना तो वो क्लासेस चलाएगा, ना ही उसके आधार पर पेपर बनाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा ये इन्होंने एक नोटिस दिया हुआ है। अब यहाँ पे बात करते हैं नीचे कि किस तरह का पैटर्न होगा, पेपर पैटर्न क्या होगा 2021 के जो भी एग्ज़ाम आने वाले हैं आपके सेमेस्टर के, और स्पेशली हम बीए की बात करते हैं तो जी यहाँ पे सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी तीन खंडों में इसको डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो सेक्शन ए में यहाँ पे है वेरी शॉर्ट क्वेश्चन, जिसमें से आपको पांच वेरी शॉर्ट दिए जाएंगे और आपको पांचों के पांचों ही करने पड़ेंगे। देखिए वेरी शॉर्ट में आपके लिए कोई ऑप्शन नहीं है, पांच आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे, पांच के पांच ही आपको अटैम्प्ट करने हैं। हर एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का होगा, टोटल आपका पेपर सेवेंटी फाइव मार्क्स का होगा। अब बात करते हैं यहाँ पे सेक्शन बी के बारे में, यानी कि शॉर्ट आंसर क्वेश्चन, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न, जो कि आपको जो क्वेश्चन दिए जाएंगे वो तीन होंगे, ठीक है। आपके जो क्वेश्चन होंगे शॉर्ट आंसर क्वेश्चन वो तीन होंगे, जिनमें से आपको दो को अटैम्प्ट करना है, ठीक है। हर एक क्वेश्चन कितने का होगा, सेवन पॉइंट फाइव मार्क्स का क्वेश्चन होगा और दो सौ या दो सौ प्लस वर्डों में आपको इसको कंप्लीट करना होगा, ठीक है। एक बार और आपको रिपीट कर देते हैं कि तीन क्वेश्चन, देखिए शॉर्ट क्वेश्चन कितने होंगे, तीन क्वेश्चन होंगे जिनमें से दो को आपको करना है, इन तीन में से कोई भी दो आपको अटेम्प्ट करने हैं। अब बात करते हैं सेक्शन सी के बारे में, यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन। लॉन्ग क्वेश्चन कितने होंगे, देखिए पांच प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर आपको देने पड़ेंगे। तो आपके क्वेश्चन पेपर में पांच लॉन्ग क्वेश्चन आपके सामने होंगे, जिनमें से आपको कोई भी तीन अटैम्प्ट करने हैं और जो कि पंद्रह मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा और कम्प्लीटली पाँच सौ, आठ सौ या हज़ार वर्ड में आपको इसको कंप्लीट करना होगा। ये लिमिट दे दिए दे देते हैं वर्ड्स की। और तो ये तो आपको पता है कि लॉन्ग क्वेश्चंस कितना लॉन्ग करके लिखना है, शॉर्ट क्वेश्चन के क्या क्या आपकी लिमिटेशन होनी चाहिए। वैसे इस चीज़ को लेकर के भी हम एक वीडियो लेक्चर लाएंगे कि किस तरीके से आपको क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है, वेरी शॉर्ट किस तरीके से लिखने हैं, शॉर्ट को कैसे लिखने का तरीका है और लॉन्ग स्पेशली लॉन्ग क्वेश्चन को कैसे लिखने का आपको तरीका है।
एक बार और रिपीट कर देते हैं कि देखो सेक्शन ए में जो वेरी शॉर्ट होंगे आपके, वेरी शॉर्ट पाँच होंगे, पाँच के पाँच आपको करने हैं, ठीक है। हर एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का होगा। अगर हम शॉर्ट की बात करते हैं तो तीन क्वेश्चन होंगे जिनमें से आपको दो अटैम्प्ट करने होंगे। हर एक क्वेश्चन सेवन पॉइंट फाइव मार्क्स का होगा, यानी कि साढ़े सात नंबर का होगा। और जो सेक्शन सी है उसमें आपको पाँच क्वेश्चन दिए होंगे जिनमें से आपको तीन को अटैम्प्ट करना है, जो कि हर एक क्वेश्चन कितने होगा, पंद्रह नंबर का होगा। तो टोटल मिलाकर के आपके कितने होंगे, सेवेंटी फाइव मार्क्स का आपका, आपका पूरा पेपर होगा। तो पेपर में किस तरीके से मार्किंग को इंक्रीज़ करें, कैसे मार्क्स को बढ़ाना है, किस तरीके से क्वेश्चन पेपर में आंसर को लिखना है, इस चीज़ को लेकर के भी हम एक या दो दिन में एक वीडियो अपलोड कर देंगे और वो काफ़ी हद तक आई होप सो वो आपको हेल्प भी देगी। और इससे आपको जितनी भी कन्फ्यूज़न है ना कि कितने नंबर्स का आएगा, क्या कैसे लिखना है, और जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है एक पेपर को लेकर के, जितनी भी अंदर क्यूरियोसिटी होती है, आई थिंक सो उस वीडियो के ज़रिए आपकी सारी क्यूरियोसिटी वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। सो गाइस, कैसी लगी इन्फॉर्मेशन? इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, नीचे बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन और इस तरह की जो भी अपडेट है वो आप तक पहुंचती रहे, उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और टेलीग्राम को ज्वाइन ज़रूर करना और जितनी भी क्लासेस चल रही हैं इस समय उनको अटेंड करो, बिकॉज ऑफ एग्ज़ाम का ज़्यादा टाइम नहीं रहा है। बहुत बच्चे पूछते हैं कि एग्ज़ाम कब तक होंगे, तो एग्ज़ाम का तो ऐसा है कि जी अभी इंटरनल होने वाले हैं, हर एक कॉलेज अपना इंटरनल कराएगा और उसके बाद जनवरी के आसपास, मतलब जहाँ तक मुझे उम्मीद है कि यूनिवर्सिटी जनवरी के आसपास आपकी जो एक्सटर्नल है वो कंप्लीट करा देगी। तो उसी हिसाब से अपनी अपनी तैयारी अपना रखें, अपनी बुक्स वगैरह जो भी हैं आपके पास में वो रखें। अगर प्रॉब्लम है तो आप मुझसे मैसेज के ज़रिए या फिर कमेंट्स में कमेंट्स में लिख करके उस चीज़ को बता सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में नेक्स्ट अपडेट को लेकर के। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।